पाठ सत्रा गिल्लू महादेवी वर्माच्छायवादी युग की सशक्त कवियत्री हैं। उनका सामानने विशय भी पाठक के हिरदय पर अमिट छाप छोड़ जाता है। गिल्लू एक गिलहरी का बच्चा है जिसे लेखिका प्यार करती हैं। प्रस्तुत पाठ एक संस्मरण है जिसका लक्ष पशुपक्षियों के प्रती और आत्मियता जगाना एवं उनकी सनलक्षन करना है। अचानक एक दिन सवेरे कमरे में बरामदे में आकर मैंने देखा दो कौवे एक गमले के चारों और चोचों से छुआ छुआ छुआवल जैसा खेल खेल रहे हैं। परन तु मन नहीं माना। उसे धीरे से उठा कर अपने कमरे में लाई। फिर रुई से रक्थ पूंच कर घावों पर पेंसिलिन का मरहम लगाया। कि मेरी उंगली अपने दो ननहे पंजों से पकड़ कर नीले काच की मोतियों जैसी आखों से इधर उधर देखने लगा। तीन चार मास में उसके सनिक्धि रुएं जब्बेदार पूंच और चंचल चमकीली आँखें सब को विस्मित करने लगी। हम उसे गिल्लू कहकर बुलाने लगे। मैंने फूल रखने की एक हलकी डलिया में रोई बिछा कर उसे तार से खिड़की पर लटका दिया। वही दो वर्ष गिल्लू का घर रहा। वो स्वयम हिला कर अपने घर में जूलता रहता और अपनी काच के मनकोसी आखों से कमरे के भीतर और खिड़की से बाहर नजाने क्या देखता समझता रहता था। परंतो उसकी समझदारी और कारे कलाप सब को चकित कर देता। जब मैं लिखने बैठती तब अपनी और मेरा ध्यान आकरशित करने की उसे इतनी तीवर इच्छा होती थी कि उसने एक अच्छा उपाए खोज निकाला। वो मेरे पैर तक आकर सर से परदे पर चढ़ जाता और फिर उसी तेजी से उतरता। उसका ये दोडने का क्रम तब तक चलता रहता जब तक मैं उसे पकड़ने के लिए न उठती। कभी मैं गिल्लू को पकड़ कर एक लंबे लिफाफे के भीतर बंद कर देती। इस अदभट स्थिते में कभी कभी घंटों मेज पर दीवार के सहरे खड़ा रहकर वो अपनी चमकीली आखों से मेरा कार्य कलाप देखा करता। भूक लगने पर चिक चिक करके मानो वो मुझे सूचना देता और काजू या बिस्कुट मिल जाने पर उसी स्थिते में लिफाफे से बाहर वाले पंजों से पकड़ कर उसे कुतरता रहता। फिर गिल्लू के जीवन का प्रथम वसंत आया नेम चमेली की गंद मेरे कमरे में धीरे धीरे आने लगी। इतने छोटे से जीव को घर में कुत्ते बिल्लियों से बचाना भी एक समस्या थी। आवश्यक काज़ पत्रों के कारण मेरे बाहर जाने पर कमरा बंद ही रहता है। प्रथम की खुली जाली की राह बाहर जला जाता और दिन भर गिलहरियों के जुंड का नेता बना हर डाल पर उचलता कूदता रहता। और ठीक चार बजे वो खिरकी से भीतर आकर अपने जूले में जूलने लगता। मुझे चौकाने की इच्छा उसमें न जाने कब और कैसे उत्पन हो गई थी। कभी फूलडान के फूलों में छिप जाता, कभी परदे की चुन्नट में और कभी सोन जूही की पत्तियों में। मेरे पास बहुत से पशुपक्षी हैं और उनका मुझसे लगाव भी कम नहीं है, परंतो उनमें से किसी को मेरे साथ मेरी थाली में खाना खाने की हिम्मत हुई है, ऐसा मुझे स्मरन नहीं आता। गिल्लू इनमें अपवाद था, मैं जैसे ही खाने के कमरे में पहुँचती, वो खिड़की से निकल कर आंगन की दीवार, बरामदा पार करके मेज पर पहुँच जाता और मेरी थाली में बैठ जाना चाहता, बड़ी कठनाई से मैंने उसे थाली के पास बैठना सिखाया, जहां बैठ कर, वो मेरी थाली में से एक एक चावल उठा कर बड़ी सफाई से खाता रहता, काजू उसका प्रेक हाद दिता, और कई दिन काजू ना मिलने पर, वो अन्ने खाने की चीज़ें या तो लेना बंद कर देता था, या जूले से नीचे फेक देता था, उसी बीच मुझे मोटर दुरगटना में आहत होकर, कुछ दिन अस्पताल में रहना पड़ा, उन दिनों जब मेरे कमरे का दर्वाजा खोला जाता, गिल्लू अपने जूले से उतर कर दोड़ता, और फिर किसी दूसरे को देखकर, उसी तेजी से अपने घूसले में जा बैठता, सब काजू दे जाते, परंतु अस्पताल से लाट कर जब मैंने उसके जूले की सफाई की, तो उसमें काजू भरे मिले, जिससे ग्यात होता था कि वो इन दिनों अपना प्रे खाज, कितना कम खाता रहा, मेरी अस्वस्थता में वो तकीय पर सिरहाने बैठ कर, अपने नन्हे न करती रहती, तो गिल्लू न बाहर जाता, न अपने जूले में बैठता, उसने मेरे निकट रहने के साथ, गर्मी से बचने का एक सर्वथा नया उपाय खोज निकाला था, वो मेरे पास रखी सुराही पर लेट जाता, और इस प्रकार समीप भी रहता और ठंडक में भी रहत गिलहरियों के जीवन की अवध ही दो वर्ष से अधिक नहीं होती, अता गिल्लू की जीवन यात्रा का अंत आही गया, दिन भर उसने न कुछ खाया, न बाहर गया, रात में अंत की यातना में भी वो अपने जूले से उतर कर मेरे बिस्तर पढ़ाया, और ठंडे पंजों से मेरी वही उंगली पकड़ कर हाथ से चिपक गया, जिसे उसने अपने बचपन की मरनासन स्थिति में पकड़ा था, पंजे इतने ठंडे हो रहे थे कि मैंने जाकर हीटा जलाया और उसे ओशनता देने का प्रयास किया, परंदु प्रभाद की प्रथम किरन के स्पर्ष के किसी और जीवन में जगाने के लिए वो हमेशा के लिए सो गया